Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Types of pulley lagging के बारे में। Conveyor belts की पुलीज में अलग अलग Types की लैगिंग्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस वीडियो में हम कुछ मेन Types of lagging के बारे में डिस्कशन करेंगे। इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही 800 से भी ज़्यादा industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो अपलोडेड हैं। आप चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। अगर आप नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। सबसे पहला टाइप है हेरिंग बोन टाइप। तो जो हेरिंग बोन टाइप का लैगिंग होता है वो इमेज में आप देख रहे हैं इस तरह से होता है। इसमें जो नॉर्मली इसको यूज़ किया जाता है ड्राइव पुली के साथ, और वी पॉइंटिंग जो है वो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन होता है इसका, है ना। जिस साइड में वी पॉइंट बन रहा है वो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन होता है। और इसके जो ग्रूविंग पॉइंट्स है वो सेंटर पर आकर के मीट नहीं करते, यानी एक दूसरे को ज्वाइन नहीं करते हैं सेंटर पर आके, है ना। इसके ग्रूव्स होने की वजह से यहाँ पर जो अगर वाटर है, वेट मटेरियल अगर आप कन्वे कर रहे हैं तो जो भी वाटर है वो यहाँ से फिर रिमूव हो जाता है। दूसरा टाइप जो है वो चेवरॉन टाइप है, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं। जैसा हमारा हेरिंग बोन था उसी की तरह है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक डिफरेंस है कि इसके जो लाइंस है, ग्रूव्स हैं, वो सेंटर पे आकर के मिलते हैं। देखिए, है ना, उसमें थोड़े से आगे पीछे रहते हैं हेरिंग बोन में, जबकि यहाँ पर सेंटर पे आकर के मिलते हैं। इसको भी यूजुअली यूज़ किया जाता है ड्राई पुली में, और इसमें भी जो ग्रूव्स है उसकी वजह से जो भी इसमें वाटर है, अगर वेट मटेरियल कन्वे किया जा रहा है तो वो रिमूव हो जाता है। नेक्स्ट टाइप है आपका सिरेमिक टाइप ऑफ लैगिंग। तो जो सिरेमिक टाइप ऑफ लैगिंग होता है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, इसमें रबर के लैगिंग के ऊपर में छोटे छोटे टाइल्स लगे होते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो जनरेट हो पाता है। और ये एक बेटर सॉल्यूशन है अगर आपका बेल्ट स्लिपेज हो रहा है तो, यानी कि 80% इसका जो एरिया है वो टाइल से कवर रहता है, जिसकी वजह से हाईएस्ट कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो यहाँ पर अवेलेबल होता है। दो से तीन गुना ज़्यादा फ्रिक्शन होने की वजह से ये वेट और मडी कंडीशन में भी स्लिप नहीं करता है, और यही इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। इसके साथ ही इसका इस्तेमाल किया जाता है बाई डायरेक्शनल पुलीज में। नेक्स्ट टाइप जो है वो है डायमंड टाइप। इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है कन्वेंशनल Conveyor Belt में। और डायमंड Pulley lagging जो है इसमें ग्रूव्स काफ़ी सारे होते हैं, छोटे छोटे डायमंड शेप में होते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। इसके ग्रूव जो है वो डायमंड शेप में होते हैं। काफ़ी अच्छा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो प्रोवाइड करता है ये, जिसकी वजह से इसे ड्राइव पुलीज में यूज़ किया जाता है। और ये बाय डायरेक्शनल पुली रोटेशन के लिए भी कैपेबल होता है।
नेक्स्ट टाइप है आपका सर्क्यूमफेरेंशियल। तो जो सर्क्यूमफेरेंशियल टाइप ऑफ लैगिंग होता है उसमें जो ग्रूव होते हैं वो पुल्ली के सर्क्यूमफेरेंस के डायरेक्शन में होते हैं और इसका इस्तेमाल किया जाता है नॉन ड्राइव पुल्ली में। नेक्स्ट टाइप है आपका प्लेन टाइप ऑफ लैगिंग। तो जो प्लेन टाइप का लैगिंग होता है वो प्लेन होता है, इसका सरफेस बिल्कुल स्मूथ होगा, इसमें कोई भी ग्रूव नहीं होगा और इसका इस्तेमाल किया जाता है नॉन ड्राइव पुलिस में। नेक्स्ट टाइप है आपका स्लाइड लैग लैगिंग। तो जो स्लाइड लैग लैगिंग है वो इमेज में आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से होता है और इसको रिप्लेस करना बहुत ही आसान होता है। ये पार्ट पार्ट में लगा होता है, बीच में इसमें मेटल की रेल्स लगी होती है इसको सपोर्ट करने के लिए हर एक पार्ट को, और ये जो है बाय डायरेक्शनल पुली रोटेशन के लिए सूटेबल होता है, रिवर्सिंग ड्राइव पुली के लिए भी कैपेबल होता है। High coefficient of friction generate करता है जिसकी वजह से बेल्ट स्लिपेज की प्रॉब्लम जो है वो भी ओवरकम होती है। तो ये थे कुछ main types of pulley lagging. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।